Hello students, welcome to IGNOU buddy. देखिए, आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा आपके IGNOU के रिजल्ट के बारे में। तो IGNOU के काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का डाउट ये होता है कि IGNOU के जो रिजल्ट होता है वो एक एक दो दो तीन तीन करके सब्जेक्ट्स के रिजल्ट को अपडेट क्यों करते हैं, ये एक साथ एक फिक्स डेट पर पूरा result update क्यों नहीं कर देते। सो ये काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का डाउट होता है। और IGNOU में भी चाहे वो असाइनमेंट्स का रिजल्ट हो, चाहे वो फिर थ्योरी के मार्क्स हों, दोनों ही अपडेट एक साथ अपडेट क्यों नहीं किए जाते और थ्योरी के भी और असाइनमेंट्स के भी अपडेट एक एक करके दो दो सब्जेक्ट तीन तीन सब्जेक्ट करके क्यों ऐसे आते हैं। तो इसी बारे में आज की इस पूरी वीडियो में मैं बात करूंगा और आपको मैं रीजंस भी बताऊंगा कि ऐसा आखिर क्यों है। तो देखिए, पहला रीज़न तो ये है कि IGNOU पूरा जो रिजल्ट है वो अपडेट क्यों नहीं करते एक बार में। पहली बात तो ये है कि IGNOU में देखिए लाखों स्टूडेंट पढ़ते हैं। आप कोई और यूनिवर्सिटी में देखोगे तो बीस से हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार, लेकिन IGNOU में आप देखोगे तो एक से डेढ़ से दो लाख स्टूडेंट और ज़्यादा ही स्टूडेंट IGNOU में पढ़ते हैं। तो लाखों की संख्या में जो स्टूडेंट पढ़ते हैं IGNOU में, और एक एक स्टूडेंट दो दो कोर्स IGNOU से करता है, तो काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स की कॉपीज़ को चेक करना और उनके रिजल्ट को अपडेट करना एक ही डेट पर, ये बहुत ही बड़ा एक मुश्किल काम है। और क्योंकि ये जो रिजल्ट है आपका इवेलुएशन जो होता है वो आपकी थ्योरी के, उस, अगर ये ओ एम आर शीट वाला आपका रिजल्ट होता तो शायद ये जल्दी हो जाता, लेकिन क्योंकि ये थ्योरी के एग्ज़ाम है, इसमें कॉपीज़ को चेक करना पड़ता है, आंसर्स को पढ़ना पड़ता है, तो इसमें काफ़ी टाइम लगता है। तो पहला रीज़न तो ये है कि IGNOU में बहुत सारे स्टूडेंट हैं और ऐसा पॉसिबल नहीं है कि एक फिक्स डेट पर आपके लाखों स्टूडेंट का पूरा रिजल्ट उनके हर सब्जेक्ट का एक ही डेट पर वो अपडेट कर सकें, तो इतना तो पॉसिबल नहीं है। और दूसरा जो आ, कारण है IGNOU के जो अपडेट आते हैं एक के बाद एक, उसका कारण ये है कि आ, जो डिफरेंट इवेलुएशन सेंटर हैं उनकी डिफरेंट पॉलिसी है, उनका डिफरेंट जो है इवेलुएशन की स्पीड है, वो अपने अलग-अलग इवेलुएटर्स को कॉपीज़ चेक करते हैं और जितनी कॉपीज़ उनकी टाइम टू टाइम एक से दो से तीन दिन में चेक होती जाती हैं उसके हिसाब से वो मार्क्स को अपडेट करते जाते हैं। सो डिफरेंट इवेलुएशन की डिफरेंट गाइडलाइंस हैं, तो वो पूरे इंडिया में ऐसा पॉसिबल नहीं है कि पूरे इंडिया की जो जितने भी स्टूडेंट्स हैं सबका पूरा जो रिजल्ट है वो एक फिक्स डेट पर वो अपडेट कर दें। तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है IGNOU की तरफ से कि उनके जो डिफरेंट इवेलुएशन सेंटर हैं एरिया वाइज डिवाइडेड हैं और उनकी डिफरेंट गाइडलाइंस है, तो वो ऐसा नहीं कर सकते कि एक साथ पूरा result update कर दें। तो और, और लाखों स्टूडेंट का रिजल्ट होता है तो ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाता। और तीसरा और सबसे बड़ा कारण क्या है IGNOU का जो आ, पूरी फिक्स एक डेट पर रिजल्ट ना अपडेट करने का, कारण सबसे बड़ा ये है कि इवेलुएशन जो होता है आपका IGNOU में, उसके बाद फिर स्टूडेंट्स री इवेलुएशन के लिए भी अप्लाई करते हैं। सो, पहले तो एक fix date पर उनका इवेलुएशन करना, फिर उसके बाद इतने सारे स्टूडेंट जब उनका fix date पर result update हो जाएगा, उसके बाद उनका उतना ही result रीवैल्यूएट करना दोबारा से, तो ये एक डबल, एक तरह से समझ सकते हो आप कि एक तरह से दुगना काम हो जाएगा उनके लिए, क्योंकि इतना सारा लोड और हर छः महीने बाद उनके एग्ज़ाम होते हैं, तो उनको सब कुछ मैनेज करना पड़ता है। तो पहले तो वो टर्म एंड एग्ज़ाम का result update करते हैं एक एक करके, और जैसे जैसे उनका टर्म एंड एग्ज़ाम का result update होता रहता है, स्टूडेंट अपने री इवेलुएशन के लिए भी अप्लाई करते जाते हैं। सो ये उनके लिए एक काफ़ी उनको टाइम मिल जाता है टर्म एंड एग्ज़ाम और रीवैल्यूएशन का result को अपडेट करने का। तो उसके लिए वो लोग, इसीलिए ही वो लोग एक एक करके जो आपका सब्जेक्ट है वो दो से तीन दिन से चार दिन बाद आपका जो result है वो अपडेट करते हैं, क्योंकि रीवैल्यूएशन भी होता है IGNOU में और आपका टर्म एंड एग्ज़ाम का result भी अपडेट किया जाता है। तो दोनों result का अपडेट एक साथ देना बहुत मुश्किल है और लाखों स्टूडेंट अप्लाई करते हैं रीवैल्यूएशन के लिए भी, तो ये काफ़ी एक मुश्किल टास्क हो सकता है। तो इसीलिए वो लोग एक एक करके अपडेट देते हैं। सो ये कुछ फाइव रीजंस थे जिनकी वजह से IGNOU का पूरा result एक fix date पर अपडेट नहीं होता। सो, अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी है तो इस तरह की वीडियोस के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना। So thanks for watching the video, thank you so much.